हेलो फ्रेंड्स, business mantra में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से हम कम बजट में शुरू किए जाने वाले नए business ideas के बारे में जानकारी देते हैं, ताकि कम बजट में लोग अपना business शुरू कर लाभ कमा सके। इस बार हम बता रहे हैं हनी है तो मनी है, यानी मधुमक्खी का पालन कर शहद का business कैसे करें। फ्रेंड्स, ये काफ़ी फ़ायदे वाला business है। मधुमक्खी पालन कर शहद प्राप्त किया जाता है, साथ ही मधुमक्खियों द्वारा तैयार किया गया मोम भी मार्केट में बेचकर अच्छा लाभ कमाया जा सकता है। इसके लिए आपको बॉक्स की ज़रूरत होगी। इसी बॉक्स में मधुमक्खियों की कॉलोनी बसाई जाती है। यह बॉक्स कुछ इस तरह से बने होते हैं कि आसानी से शहद इकट्ठा किया जा सके। पाँच से दस यूनिट लगाकर इस business की शुरुआत कर सकते हैं। एक यूनिट में साल भर में लगभग पचास किलो शहद प्राप्त होता है। यदि आप इसे उद्योग के रूप में लगाना चाहते हैं तो एक हज़ार यूनिट की आवश्यकता होगी। इसमें दो से तीन लाख रुपए का इन्वेस्ट करना होगा। कहाँ से ले प्रशिक्षण? कृषि विश्वविद्यालय तथा इससे संबंधित संस्थाओं द्वारा मधुमक्खी पालन का कोर्स व ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाए जाते हैं। यह कोर्स दो महीने से लेकर के एक साल तक के होते हैं। इसके लिए अधिक पढ़ा लिखा होने की ज़रूरत नहीं है। यदि आप आठवीं पास हैं तब भी इस कोर्स को कर business शुरू कर सकते हैं। इस कोर्स के अलावा सरकार द्वारा समय समय पर ब्लॉक स्तर पर गाँव में ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाए जाते हैं, जिसकी सूचना बीडीओ के पास होती है। इस कोर्स में मधुमक्खी पालने के बारे में पूरी जानकारी दी जाती है। मधुमक्खियों के रखरखाव, प्राकृतिक रूप से बनाए गए शहद को इकट्ठा करना, उसको संग्रहित करने के तरीकों के बारे में जानकारी दी जाती है। मधुमक्खी पालन से शहद के अलावा मोम भी प्राप्त होता है, जिसका उपयोग मोमबत्ती, जूता पॉलिश, सौंदर्य प्रसाधन तथा दवाओं के निर्माण में काम आता है। इसके अलावा रॉयल जेली नामक एक प्रकार का प्रोटीन भी प्राप्त होता है, जो महंगे दाम में बिकता है। देश में शहद की मांग तेज़ी से बढ़ रही है। लोग अब ब्रेड में जैम की बजाय शहद तथा दूध में चीनी की बजाय शहद का प्रयोग कर रहे हैं। भारत दुनिया में शहद के उत्पादन में काफ़ी पिछड़ा हुआ है। भारत मात्र दस हज़ार टन शहद का निर्यात करता है। इस business को बढ़ावा देने के लिए सरकार द्वारा ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं, साथ ही वित्तीय सहायता भी दी जा रही है। वित्तीय सहायता के लिए कृषि भवन नई दिल्ली, राष्ट्रीय बी बोर्ड पीएचडी भवन हौज खास नई दिल्ली, राष्ट्रीय बागवानी परिषद गुड़गांव हरियाणा तथा राज्य स्तरीय कृषि विभाग से संपर्क कर सकते हैं। इससे संबंधित लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। शहद के विपणन के लिए मधुमक्खी पालक को शुरू में खरीदारों से संपर्क करना पड़ता है। कुछ समय बाद खरीदार खुद ही मधुमक्खी पालक के पास पहुंच जाते हैं।
रोज़गार शुरू करने के पहले कुछ बातों पर ध्यान दें। यह मेहनत वाला काम भले ही न हो, पर इसमें हमेशा लगे रहना पड़ता है। मधुमक्खियों की कॉलोनियों को समय समय पर मौसम के अनुसार इधर उधर हटाना पड़ता है। साथ में इसके रखरखाव पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता होती है। मधुमक्खियों को होने वाली बीमारी पर भी ध्यान देने की आवश्यकता होती है। बीमार मधुमक्खियों से तैयार शहद अच्छे क्वालिटी का नहीं होता है। फ्रेंड्स, ये काफ़ी फ़ायदे वाला बिजनेस है। यदि आप इसे उद्योग के रूप में स्थापित करना चाहते हैं तो जान लें, इस बिजनेस को शुरू करने में आई लागत पहले ही साल में वसूल हो जाती है। इसके बाद तो फ़ायदा ही फ़ायदा है। फ्रेंड्स, आपको ये जानकारी पसंद आई होगी, इसे लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें। वीडियो से संबंधित कोई भी सवाल होने पर कमेंट बॉक्स में लिखें, हम उसका जवाब देने की कोशिश करेंगे। जो हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि बिजनेस से संबंधित वीडियो उनको आसानी से मिलते रहें। आज बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी नए वीडियो में नए business idea के साथ। धन्यवाद।